अब सबसे पहले ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है 2010 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, जरा इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। बहुत बेसिक क्वेश्चन है और स्पेशली ये जो क्वेश्चन है ये कॉमन सेंस के थ्रू भी हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो मैं बताऊंगी, क्योंकि होता क्या है कि जब भी हम कोई कंसेप्ट पढ़ते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि जो लाइन हमने नोट्स में लिखी है वो एज इट इज़ लाइन पूछ ली जाए। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप इस तरीके के क्वेश्चन को बहुत आसानी से डील कर सकते हैं। अब आपका क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि जी प्रोटीन जो है वो म्यूटेंट है। अब mutant G protein with increased GTPase activity, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली एक जी प्रोटीन है जो म्यूटेंट है और जिसके पास जो जीटीपीएज एक्टिविटी है वो इंक्रीजिंग है, मतलब ज़्यादा है। तो आपको एक चीज़ पता होगी कि जब भी हम जीटीपी हाइड्रोलिसिस की बात करते हैं या जीडीपी हाइड्रोलिसिस की बात करते हैं तो दो जो एक्सचेंजिंग फैक्टर या जो प्रोटीन होते हैं वो यहाँ पर होते हैं। जैसे एक होता है ग्वानिन न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंजिंग फैक्टर। ये जो ग्वानिन न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंजिंग फैक्टर है इसका काम क्या होता है, ये जीडीपी को जीटीपी में कन्वर्ट करता है। ये मैंने आपको जब हम ट्रांसपोर्ट पढ़ रहे थे, न्यूक्लियस ट्रांसपोर्ट पढ़ रहे थे पोर के थ्रू, वहां पर भी ये हमने पढ़ा हुआ था। इसके अलावा जब भी हम जीटीपी या जीडीपी हाइड्रोलिसिस की बात करते हैं तब हम ये पढ़ते हैं। तो इस चीज़ को ज़रा ध्यान से समझिए कि ये कैसे कॉमन सेंस से शुरू होगा। जैसे अगर आपको ये चीज़ पता है कि जो ग्वानिन एक्सचेंजिंग न्यूक्लियोटाइडिंग फैक्टर उसका काम क्या है, जीडीपी से जीटीपी में कन्वर्ट करना। वहीं पर जो गैप प्रोटीन होता है जिसे कहा जाता है जीटीपीएस एक्टिवेटिंग प्रोटीन, जो जहां इस क्वेश्चन में इसी की बात करी जाती है जीटीपीएस की। तो जीटीपी जीटीपीएस एक्टिवेटिंग प्रोटीन, इसका काम क्या होता है, जीटीपी से जीडीपी में कन्वर्जन। तो अगर आपको ये दोनों ही चीज़ें पता थी, जो हमने बहुत सारा जितना हमने सिग्नलिंग पढ़ा वहाँ पर हमने ये पढ़ा, जब हम ट्रांसपोर्टेशन पढ़ रहे थे तब इन दोनों चीज़ों के बारे में पढ़ रहे थे, तो अब आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में पहले ही बता दिया है जो जो जी प्रोटीन है उसमें कुछ ऐसा म्यूटेशन हुआ है जहां पर ये जो एक्टिविटी है जीटीपीएस की एक्टिविटी है, जीटीपीएस एक्टिवेटिंग प्रोटीन की जो एक्टिविटी है वो इंक्रीज हुई है। तो उसके परिणाम स्वरूप क्या होना है, जीटीपी का हाइड्रोलिसिस होना है इनटू जीडीपी, जीटीपी का हाइड्रोलिसिस होना है इनटू जीडीपी। और सिग्नलिंग पाथवे जब हम जीपीसीआर पढ़ रहे थे तब मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि जैसे ही लाइगेंड बाइंड करेगा आपके रिसेप्टर के साथ, और रिसेप्टर के साथ बाइंडिंग होने के बाद आपका जीपीसीआर रिसेप्टर एक्टिवेट होगा और वो एक्टिवेट करता है आपकी जी प्रोटीन को। तो जी प्रोटीन में आपकी थ्री सब यूनिट्स थी, alpha beta and gamma, alpha beta and gamma. ये क्या है, ये है आपका जी प्रोटीन।
तो जी प्रोटीन में आपकी अल्फा बीटा और गामा सब यूनिट थी। जब ये आपका जीडीपी से बाउंड था तो ये क्या था, इनएक्टिव था। वहीं पर जब ये आपका जीटीपी से बाउंड था तो ये क्या था, एक्टिव था। अब ये जो म्यूटेशन है वो क्या कर रहा है, म्यूटेशन ये कर रहा है कि भाई आपका जीडीपी, मतलब अगर आपका जो प्रोटीन है वो एक्टिव फॉर्म में जीटीपी से बाउंडेड है तो ये सडनली इसी जीटीपी को जीडीपी में कन्वर्ट करा रहा है। मतलब जीडीपी जैसे ही आपकी इस अल्फा सब यूनिट के साथ बाइंड होगी तो ये क्या हो जाएगा, इनएक्टिवेशन होगा। ये क्या हुआ, इनएक्टिवेशन हुआ, ठीक। तो आपके ऑप्शंस क्या क्या कह रहे हैं, पहली चीज तो ये कह रहे हैं कि नॉट बाइंड टू जीटीपी, तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सिंपल सी बात है जीटीपीएज है, जीटीपीएज का पूरा काम क्या है कि जीटीपी से जीडीपी का कन्वर्जन। तो चाहे जीटीपी हो या जीडीपी हो, अगर आपका जी प्रोटीन म्यूटेंट भी है, अगर म्यूटेशन के फॉर्म में है, स्टिल वो बाइंड करेगा आपकी जीटीपी से भी और जीडी से भी। तो ये दोनों ऑप्शंस आपके गलत हैं। थर्ड क्या है, स्लो इंक्रीज सिग्नलिंग, इंक्रीज, और फोर्थ क्या है, स्लो डिक्रीज्ड सिग्नलिंग। तो आप मुझे बस एक चीज इतना बताइए, आपको खुद ये चीज याद होगी कि जब भी अल्फा सब यूनिट जीडीपी के साथ बाइंड होगी तो जो पाथवे है वो इनएक्टिवेशन होगा, मतलब पाथवे में कोई एक्टिवेशन नहीं होगा। एक्टिवेशन के लिए क्या है, जो आपकी अल्फा सब यूनिट है उसके साथ जीटीपी बाइंड होना चाहिए, मतलब जी प्रोटीन की alpha sub unit plus GTP is equal to activation of the pathway and alpha sub unit plus GDP is equal to inactivation of the pathway. तो उसी कंसेप्ट से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है और आपका जो आंसर है वो आंसर डी है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं फिर से एक बार दोहरा देती हूँ कि वो ये कह क्वेश्चन में ये है कि जो आपका जीटीपी प्रोटीन है अगर वो म्यूटेंट फॉर्म में था प्लस में वो इंक्रीज कर रहा था आपकी जीटीपीएस एक्टिविटी को, तो what is the possible outcome. तो आउटकम में पहला ये है कि क्या ये जीटीपी से बाइंड नहीं करेगा, क्या ये जीडीपी से बाइंड नहीं करेगा, तो ऐसा नहीं है, हाइड्रोलिसिस होगी, जीटीपीएस जो है आपका जीटीपीएस एक्टिवेटिंग प्रोटीन वो जीटीपी से जीडीपी में कन्वर्जन करा रहा है, तो दोनों की बाइंडिंग पॉसिबिलिटी है। इंक्रीज बिल्कुल नहीं करेगा ये पाथवे के लिए, इसीलिए क्योंकि जो जीटीपीएस है उसका मेनली फंक्शन ही है कि हाइड्रोलिसिस कराना जीटीपी से जीडीपी में, तो जो आपका ऑप्शन है वो आपका फोर्थ वाला ऑप्शन सही होगा। तो अगर आपको ये दोनों खाली ये वाले और इस वाले प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस या फैक्टर की इंफॉर्मेशन थी तो उतने से ही आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते। तो एक्चुअली ये पूरी स्टोरी बताने का तात्पर्य यही है कि हर एक जगह आपका कोई ना कोई कंसेप्ट, अगर आपकी कंसेप्ट पूरे तरीके से क्लियर है तो आप कहीं ना कहीं अपने कंसेप्ट को इजीली अप्लाई करके इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। और GATE में बिल्कुल ऐसे बेसिक क्वेश्चंस ही जो हैं पूछे जाते हैं। और अब ये इसका एक्सप्लेनेशन है, तो ये आपके पढ़ने के लिए आप इसको भी देख सकते हैं।
अब ये सेकंड क्वेश्चन है, ये काफी बेसिक क्वेश्चन था कि जो एपोप्टोसिस है उसको कैरेक्टराइज्ड किया गया है। तो ये तो हमें पहले ही पता है कि जो प्रोग्राम सेल डेथ है एक्चुअली स्पेशल, स्पेशल कुछ पाथवे होते हैं, स्पेशली आपके एक्सट्रिंसिक पाथवे और इंट्रिंसिक पाथवे, जिनके थ्रू क्या होता है कि एपोप्टोसिस जो है मतलब किसी सेल में डेथ पाथवे को इनिशिएट किया जाता है। तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन था ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा सॉल्व करिए। अब ये जो क्वेश्चन है इसको जरा समझने की कोशिश करना। यहाँ पर सेल स्टेज की बात हो रही है बेसिकली कि सेल साइकिल के दौरान हमारी सेल साइकिल में काफ़ी सारी स्टेजेस होती है, जैसे इंटरफेज होती है, डिवीजन फेज होती है। तो वहाँ पर ये नंबर ऑफ क्रोमोसोम और क्रोमेटिड से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि जी वन फेज मतलब इंटरफेज की पहली स्टेज है आपकी जी वन, फिर है आपकी जी टू और उसके बाद आ जाएगी आपकी एम फेज। मैंने यहाँ एस फेज मेंशन नहीं करा है, ठीक है, चलिए कर देते हैं, नहीं तो फिर कंफ्यूजन हो जाए। G one, S, G two and M phase, ठीक। अब क्वेश्चन पूछा गया है कि जो जी वन फेज है वहां पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम, इसको अच्छे से पढ़ने की जरूरत है कि क्रोमोसोम है या फिर आपका क्रोमेटिड है। तो क्वेश्चन क्या कहा गया है कि जी वन फेज में आपके नंबर ऑफ क्रोमोसोम ट्वेल्व थे, तो आपकी क्रोमेटिड कितनी होंगी, ट्वेंटी फोर होंगी, ट्वेंटी फोर होंगी आपकी क्रोमेटिड। अब फिर क्वेश्चन पूछा गया है कि how many chromatid will be found जब आपकी सेल जो है मेटाफेज सेकंड में जाए मियोसिस। तो हमें पता है कि अगर नंबर ऑफ क्रोमोसोम ट्वेल्व हैं तो इसको ऐसे समझिए कि अगर नंबर ऑफ क्रोमोसोम आपके ट्वेल्व थे, जब ये आपकी मियोसिस वन हुई तो हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर सेपरेशन होता है आपकी होमोलोगस क्रोमोसोम का। और जब आपका मियोसिस सेकंड होगा तो ये आपका जस्ट लाइक माइटोसिस होगा, तो यहाँ पर सिक्स टू सिक्स क्रोमोसोम जो है वो आपकी डॉटर सेल में जाएंगे। कहने का मतलब ये है मियोसिस वन जो है वो हाफ होता है और जो मियोसिस सेकंड है वो आपका एज इट इज होता है। अगर सिक्स नंबर ऑफ क्रोमोसोम है तो डॉटर सेल में सिक्स नंबर ऑफ क्रोमोसोम ही जाएंगे। तो यहाँ पर अगर आपके सिक्स क्रोमोसोम थे is equal to twenty four chromatid, क्योंकि एक क्रोमोसोम जो आपके रहेंगे उसके पास दो क्रोमेटिड प्रेजेंट होंगी, तो टोटल अगर आपके बारह क्रोमोसोम हैं तो उस तरीके से ट्वेंटी फोर क्रोमेटिड होंगी। वहीं पर अगर आप मियोसिस सेकंड की बात करें, मियोसिस वन के बाद six chromosome is equal to ट्वेल्व क्रोमेटिड और यहाँ पर भी आपकी बारह की बारह ही रहेंगी। कुछ इस तरीके से क्या होता है, इनका ट्रांसफर होता है from parents to daughter cell. तो वही आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके मेटाफेज सेकंड का, मतलब मेटाफेज फर्स्ट के बाद जब आपका एनाफेज फर्स्ट आया था तो वहां पर आपके होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन हुआ था, तो बारह से आपके छह क्रोमोसोम हो गए थे। लेकिन ये क्वेश्चन आपके एनाफेज वन के बाद, अगर यही क्वेश्चन आपका मेटाफेज वन में होता तो आपकी सिस्टर क्रोमेटिड जो है वो ट्वेंटी फोर होती, लेकिन ये क्वेश्चन एनाफेज वन के बाद आने वाली प्रोफेज वन और प्रोफेज टू और मेटाफेज टू, मेटाफेज टू का पूछ रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर जो सिस्टर क्रोमेटिड होंगी वो होंगी आपकी ट्वेल्व। तो आ, आपका जो आंसर होगा वो ट्वेल्व होगा और ये उसके लिए एक्सप्लेनेशन है। अगर आपको नहीं भी समझ में आए तो आप यहाँ से भी उस चीज़ को पढ़ लेंगे। बाकी बिल्कुल सिंपल सा है कि मियोसिस में होता क्या है कि मियोसिस फर्स्ट के डिवीजन में आपका जो क्रोमोसोम है वो हाफ नंबर में हो जाता है, वहीं पर जब मियोसिस सेकंड होता है तो वो एज इट इज होता है। तो ये मियोसिस सेकंड की कहानी है, मेटाफेज सेकंड की कहानी है। तो जस्ट आपको क्रोमोसोम के नंबर को हाफ कर देना है। तो जहां पर ट्वेल्व क्रोमोसोम थे तो सिक्स क्रोमोसोम हुए, और हमें पता है हर एक क्रोमोसोम के पास दो क्रोमेटिड होती है, तो उस हिसाब से ट्वेल्व क्रोमेटिड यहाँ पर होंगी। क्वेश्चन को बस इतना ध्यान से पढ़ना होता है कि क्रोमोसोम का पूछा गया है कि क्रोमेटिड का पूछा गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करिए। ये क्वेश्चन भी आपका काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, ये बेसिकली मेटाबॉलिज्म का क्वेश्चन है, लेकिन मैंने यहाँ पे इंक्लूड कर लिया है इसको क्योंकि ये cell biology और मेटाबॉलिज्म दोनों में ही आता है, तो ये भी बहुत बेसिक का बेसिक सा क्वेश्चन है। वैसे इसमें आपका मैच ऑफ द फॉलोइंग है, तो एक जगह आपके पूरे पाथवे दिए गए हैं, दूसरी साइड आपकी सेल ऑर्गेनल्स दी हुई हैं। देखो अब इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका होता है जो सबसे आसान है, जो आप बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, उस सेल ऑर्गेनल्स या जो आपका पाथवे है उसको आप सबसे पहले पिकअप करिए। तो जैसे इसमें आपने ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन हो गया या फिर आपकी सी थ्री साइकिल या कैल्विन साइकिल, ये तो आपने बहुत पढ़ी होगी। ग्लाइऑक्सिलेट पाथवे ये सारे भी पढ़े होंगे, ग्लाइकोलाइटिक पाथवे भी आपने पढ़ा होगा। तो ये चारों के चारों ही बहुत बेसिक हैं। तो जो आपका ग्लाइकोलाइटिक पाथवे है वो आपका प्रेजेंट होता है फोर्थ मतलब साइटोसॉल में। फिर आपका जब आप ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन की बात करते हैं तो ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ग्लाइऑक्सीलेट साइकिल आपकी ग्लाइऑक्सीसोम, और वहीं पर कैल्विन साइकिल जो है वो आपकी क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होती है। तो इस तरीके से अगर आप कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो पी का फोर्थ, पी का फोर्थ देखिए आप एक ही अगर आपने सही कर लिया तो आपको आंसर पता चल जाएगा, मतलब जो आपका आंसर है वो थर्ड होगा। और इसमें तो शायद कोई एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन था जो पूछा गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब देखिए इस तरीके के जो क्वेश्चन है उसमें एक आपको सेंटेंस दे दिया जाता है, वो सेंटेंस कुछ भी होगा और उसके नीचे नीचे जो है उसका रीज़न दे दिया जाता है और आपको ये जस्टिफाई या फिर आ, पूछ लिया जाता है कि भाई ये जो रीज़न है या फिर जो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है क्या उसका रीज़न इसको स्पेशल स्पेसिफिक जस्टिफाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो हमें वही चीज़ देखनी है और हमें ये भी कहीं ना कहीं डिटरमाइन करना रहता है या फिर वो जो सेंटेंस लिखा गया है, वो रीज़न लिखा गया है, क्या वो एक्यूरेट है भी या नहीं। तो इस तरीके के क्वेश्चन है ये पूछे जाते हैं। ये 2011 का क्वेश्चन है। तो इसमें पूछा क्या गया था कि इसका अगर आप सबसे पहले कंसेप्ट पढ़े तो इसमें ये है कि जो आपका राइबोसोम का स्ट्रक्चर है वो हेल्प करता है development of the new generation drug. इसका मतलब ये है कि जब आपको कोई भी न्यू जनरेशन का ड्रग बनाना है, उसकी कोई मैकेनिज्म एलुसिडेशन करना है, बनाना है, तो उसके लिए क्या राइबोसोम का जो स्ट्रक्चर है वो हेल्प करता है। अब दूसरा उसी का रीजन क्या दिया गया है कि जो high resolution of macromolecule structure has enabled in structure based drug design. तो ये एक्चुअली ये जो दोनों सेंटेंस है ये सेंटेंस एकदम सही है, क्योंकि जब भी आप राइबोसोम स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो न्यू जनरेशन का अगर आपको कोई ड्रग सिंथेसाइज कराना है, बनाना है, तो उसके लिए डेफिनेटली जो आपका राइबोसोम का स्ट्रक्चर है वो हेल्पफुल होता है। एंड सेकंड जो आपसे पूछ कहा गया है वो ये है कि high resolution of micromolecule structure, मतलब अगर कोई आपके पास माइक्रोमोलिक्यूल है, आपको उसके जो स्ट्रक्चर है आप उसका उसको जितना अच्छा डिटेक्ट कर पाए, जितने अच्छे से उसको बता पाए, तो उस बेसिस पे आप स्ट्रक्चरल बेस्ड ड्रग डिजाइन बिल्कुल कर सकते हैं। ये बिल्कुल वैसा सा है कि अगर कोई आपके पास माइक्रोमोलिक्यूल है, आपने उसके स्ट्रक्चर की बहुत अच्छे से स्टडी कर ली है, तो उससे रिलेटेड स्ट्रक्चर डिजाइन जो है ड्रग का वो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। लेकिन ये दोनों स्टेटमेंट एक दूसरे को जस्टिफाई नहीं करते, मतलब स्टेटमेंट एकदम सही है लेकिन राइबोसोम के स्ट्रक्चर से आप किसी भी माइक्रोमोलिक्यूल के स्ट्रक्चर का ड्रग डिजाइन कर पाए ये जो है पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपको हर एक ड्रग की डिजाइनिंग के लिए अगर आप राइबोसोम से रिलेटेड कोई ड्रग बना रहे हैं तो ठीक है भाई कि आपने राइबोसोम का स्ट्रक्चर बहुत अच्छे से स्टडी कर लिया, उसके अगेंस्ट ड्रग बना दिया, लेकिन अगर आप ये सोचे कि उसी के थ्रू आप पूरे जितने भी मैक्रोमोलिक्यूल या राइबोसोम के रादर देन कोई और भी है उसका डिजाइन कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है, सबके लिए आपको एक स्पेसिफिक स्टडी करनी होगी। तो ये दोनों ही सेंटेंस आपके सही हैं, लेकिन इनका जो जस्टिफिकेशन है वो थोड़ा सा गड़बड़ है, इसीलिए जो आंसर है आंसर बी है कि ए एंड आर, मतलब जो आपका असर्शन और जो आपके रीजन है वो दोनों सही हैं, लेकिन जो आर है is not the correct reason for A.
तो इस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करने। और ये जो क्वेश्चन है ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं कि अगर आपने थोड़ा ही ड्रग डिजाइनिंग या आपको बस इतना ही पता है कि भाई एक किसी भी स्पेसिफिक ड्रग को किसी डिजीज़ के अगेंस्ट हम तभी डिज़ाइन कर सकते हैं जब हमें उस डिजीज़ का जो अगर कोई पर्टिकुलर प्रोटीन है तो उसका स्ट्रक्चर, फंक्शन सारा कुछ पता हो, तो उस बेसिस पे भी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और उसी के रिलेटेड ये एक्सप्लेनेशन है, तो आप इसको भी देख सकते हैं। फिर आपका ये सिक्स्थ क्वेश्चन है, इसमें आंसर भी आपको दिख गया, लेकिन ये बहुत बेसिक क्वेश्चन था। जो आपका जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर है उसका ये क्वेश्चन है। तो ये आपसे पूछा गया है कि भाई आप स्टेप बताइए सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे के, कि तो क्या स्टेप होंगे। तो हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहले तो हार्मोन की अगर बाइंडिंग होगी, हार्मोन हमारा लाइगेंड होगा, फिर हमारा सेवन ट्रांस मेम्ब्रेन रिसेप्टर जीपीसीआर है, जी प्रोटीन का एक्टिवेशन होगा, फिर आपका साइक्लिक एएमपी और फिर आपका effector protein protein kinase A का एक्टिवेशन होगा। मतलब लाइगेंड, फिर रिसेप्टर, फिर आपका जी प्रोटीन, फिर सेकेंडरी मैसेंजर, उसके बाद इफेक्टर मॉलिक्यूल। तो ए एकदम सही है। वहीं पर अगर आप बी का देखें तो हार्मोन और उसके पहले ही जी प्रोटीन को एक्टिवेट कर दिया, ये गलत बात है, उसके पहले आना चाहिए था रिसेप्टर। ये देखिए ये एकदम सही है, hormone transmembrane receptor G protein, लेकिन इफेक्टर मॉलिक्यूल बाद में होगा, उसके पहले आना चाहिए था आपका सेकेंडरी मैसेंजर मॉलिक्यूल। वहीं पर hormone transmembrane receptor secondary molecule को सेकेंडरी मैसेंजर मॉलिक्यूल को पहले लिख दिया, उससे पहले एक्टिवेशन होता है आपका जी प्रोटीन का। तो इस तरीके से ये आपका आंसर है, जो आंसर फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, ये जो है एबीसी ट्रांसपोर्टर से है, जो मैंने आपको बताए थे कि कुछ ऐसे ट्रांसपोर्टर होते हैं, जब हम ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स के बारे में पढ़ रहे थे, जब हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्टेशंस के बारे में पढ़ रहे थे, तो मैंने जब आपको प्राइमरी और एक्टिव ट्रांसपोर्ट बताया था, उसी टाइम मैंने आपको ABC P type F type transporters के बारे में बताया था। तो देखिए अब इस क्वेश्चन को भी आपको कैसे कॉमन सेंस के साथ सॉल्व करना है, इसीलिए मैं हमेशा एक चीज़ ये कहती हूँ कि जब भी आप किसी कंसेप्ट को पढ़ें तो थोड़ा सा ध्यान से उसको समझने की ज़रूरत होती है, क्योंकि आप देखेंगे कि कोई भी क्वेश्चन आपको एज इट इज़ नहीं पूछा जाएगा। मतलब ज़रूरी नहीं है कि जो लाइन टू लाइन हमने आपको बताया वही लाइन टू लाइन आपका लिखा हुआ आए। अब इसको कैसे कॉमन सेंस के थ्रू सॉल्व कर लेंगे, अगर आपको यही चीज़ पता है कि जो लिखा भी है कि एबीसी एक ट्रांसपोर्टर है, ट्रांसपोर्टर है मतलब क्या है, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, और यहाँ पर ये जो ट्रांसपोर्टर है ये कुछ चैनल की तरह है या कैरियर की तरह है।
ठीक है, ट्रांसपोर्टर तो यही होंगे जो ट्रांसपोर्ट करेंगे आपके आयंस का, तो या तो ये चैनल हो सकते हैं आपके या तो कैरियर हो सकते हैं। तो अब क्वेश्चन है, पहला तो ये पूछा गया है कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस प्रोटीन, ये इसका आंसर सही है, ये क्यों सही है वो मैं बताऊंगी, पहले और ऑप्शन पढ़ लेते हैं। दूसरा क्या है, एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर। तो जब पहले ही ये चीज है कि ये ट्रांसपोर्टर है तो ये रिसेप्टर तो होगा नहीं, क्योंकि रिसेप्टर अलग होते हैं, ट्रांसपोर्टर में आपके चैनल्स अलग होते हैं, कैरियर अलग होते हैं, तो इसको तो आप वैसे भी एक्सक्लूड ही कर देंगे क्योंकि ट्रांसपोर्टर है। और रिसेप्टर का काम क्या होता है, रिसेप्टर का काम किसी चीज़ को ट्रांसपोर्ट करना कभी नहीं होता। रिसेप्टर का काम सिंपली ये है कि लाइगेंड इसके साथ बाइंड करेगा, इसका जो साइटोसोलिक डोमेन है वो एक्टिवेट होगा और सिग्नल मतलब दूसरे जो साइटोसोलिक प्रोटीन है उनको एक्टिवेट करेगा, सिग्नल ट्रांसडक्ट कराएगा। ये कभी भी ऐसा नहीं है कि इंसुलिन ने बाइंड करा आपके रिसेप्टर पे और ये इंसुलिन का इन्फ्लक्स करा दे, बिल्कुल भी नहीं। रिसेप्टर क्या होता है कि इंसुलिन मतलब लाइगेंड ने जैसे ही बाइंड करा, इसके साइटोप्लाज्मिक डोमेन में एक्टिवेशन हुआ, इसने फर्दर एक्टिवेट करा कुछ ऐसे मॉलिक्यूल का जो उस अब इंसुलिन का ट्रांसपोर्ट करा देगा, है ना। तो इसीलिए ट्रांसपोर्टर और रिसेप्टर दो अलग अलग चीजें, ये बात अलग है कि दोनों प्रोटीन से मिलकर बने हुए होते हैं। बैक्टीरियोरोडोप्सिन है, अगर आपको वो जब हम विजुअल पाथवे पढ़ रहे थे तब मैंने आपको वहां पे बताया था कि जो रोडोप्सिन होता है वो बेसिकली क्या है, एक तरीके का रिसेप्टर होता है जो लाइट को एब्जॉर्ब करता है, लाइट को सेंस करता है। तो अगेन आप इस वाले ऑप्शन को भी एक्सक्लूड कर देते। और एटीपी सिंथेज ये जो है ये अगेन आपका एंजाइम है, तो उतने से भी अगर आप इन चीज़ों को एक्सक्लूड कर सकते थे, तो जब आपको पता है दो रिसेप्टर एक एंजाइम है तो ये तो अलग प्रवृत्ति के हैं। तो जो हमारा पहला ऑप्शन है कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस प्रोटीन, तो बिल्कुल आपका जो ट्रांसपोर्टर है ये एक प्रोटीन है क्योंकि अमाइनो एसिड से मिलकर बना हुआ है और इसके पास ये कैपेसिटी है कि बहुत सारे ड्रग के अगेंस्ट जो है ये रेजिस्टेंस को शो करता है। तो बहुत से क्वेश्चंस जो हैं आप इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं और ये उसी का एक्सप्लेनेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा, ये जो क्वेश्चन है ये match of the following question है और जो अगेन आपकी सेल सिग्नलिंग से पूछा गया है, 2014 में इसे पूछा गया था। क्वेश्चन बहुत बेसिक है, क्या है कि रिसेप्टर टायरोसिन काइनेज, तो रिसेप्टर टायरोसिन काइनेज के लिए या ये यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि ये किससे बाइंड करेगा या इसका एक्टिवेटर मॉलिक्यूल क्या है, तो वही चीज़ हमें आइसोलेट करनी है। तो हमें पता है कि रिसेप्टर टायरोसिन काइनेज के जब मैं आपको पढ़ा रही थी तो मैंने बहुत सारे लाइगेंड बताए थे, तो आपको याद होगा। तो जो थायराइड हार्मोन होता है आपका, वो आपका बेसिकली बाइंड करता है रिसेप्टर टायरोसिन काइनेज से। सेकंड क्या है, साइक्लिक जीएमपी, सीजीएमपी भी इसे कहा जाता है। तो ये जो है ये बेसिकली आपका कैसे बनता है, जब आपका ग्वानाइल साइक्लेज सीजीएमपी को कर, सी एम पी को कन्वर्ट करता है आपके सी जी एम पी में। तो साइक्लिक ग्वानाइल साइक्लेज आपका एंजाइम होता है। जब हम एनओ पढ़ते हैं या फिर जब हम विजुअल पाथवे पढ़ते हैं उसमें मैंने आपको बताया था, और इसका जो इफेक्टर मॉलिक्यूल था वो था प्रोटीन काइनेज जी। अब जीटीपी इज एक्टिवेटिंग प्रोटीन जिसे गैप कहा जाता है, इसका कैसे आप कनेक्शन करेंगे? ऑब्वियस है, ये इनएक्टिवेशन ऑफ आपका है जी प्रोटीन। अभी हमने म्यूटेशन वाले क्वेश्चन में पूछा था, बताया, उस समय भी मैंने आपको बताया था, जब भी गैप की बात हो, जहां पर भी आपको जीटीपीएस मिल जाए तो जीटीपीएस का काम ही है जीटीपी से जीडीपी में कन्वर्जन। ये जीटीपी से जीडीपी बनाएगा, और जब भी जीडीपी आपका जी प्रोटीन से अटैच्ड होगा मतलब पाथवे इनएक्टिवेशन होगा, जी प्रोटीन इनएक्टिवेशन होगा। अगर आप न्यूक्लियर रिसेप्टर की बात करें तो ये क्या है, इसका आपका होगा थर्ड कि जो आपका नहीं यार एक सेकंड एक second, nuclear receptor third, first का फर्स्ट का सेकंड है, ये मैंने गड़बड़ यहाँ पे मैच कर लिया है, जरा इसको मैं यहाँ पे लिख दे रही हूँ। जो आपका रिसेप्टर टायरोसिन काइनेज है वो होगा आपका इंसुलिन, ये आपका फर्स्ट होगा। फिर साइक्लिक जीएमपी हमें पता ही है कि ग्वानाइल साइक्लेज, ये आपका सेकंड होगा। वहीं पर आपका जीटीपीएस ये थर्ड होगा, और फिर इसके बाद जो फोर्थ है वो क्या है आपका न्यूक्लियर रिसेप्टर, जो कि होगा आपका थायराइड हार्मोन। तो इसको ज़रा एक्सक्लूड कर दीजिएगा, यहाँ पे मैंने दोबारा लिख दिया, वो थोड़ा सा मैच करने में दिक्कत है, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन है वो फोर्थ वाला जो आपका ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है। पी का जो है वो सेकंड है कि जो आपका रिसेप्टर टायरोसिन काइनेज है वो आपका इंसुलिन से बाइंड करेगा। वहीं पर अगर आप क्यू को देखेंगे तो क्यू का आपका फोर्थ नंबर है। फिर उसके बाद अगर आप जीटीपीएस का देखेंगे तो इनएक्टिवेशन होगा। वहीं पर अगर आप एस का देखेंगे मतलब कि न्यूक्लियर रिसेप्टर, वो होंगे आपके थायराइड हार्मोन। तो इस तरीके से ये वाला आपका जो ऑप्शन है, मतलब ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। अब ज़रा इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। ये जो क्वेश्चन है ये मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी का क्वेश्चन है, इसको मैंने बहुत डिटेल में और अच्छे से आपको बताया था। ये 2014 में पूछा गया है। अब कोई प्लांट है जिसको शिफ्ट किया है कोल्ड टेम्परेचर में, तो जब भी कोल्ड टेम्परेचर में उस प्लांट को शिफ्ट करते हैं या जब भी किसी एनिमल की ही बात ले लीजिए तो कोल्ड टेम्परेचर में वो जाता है, तो जो लिपिड मॉलिक्यूल्स हैं उनमें किस तरीके का एडेप्टेशन होता है। तो ऑप्शन क्या है, ratio of unsaturated to saturated fatty acid would be increase. मतलब रेशियो की बात हो रही है, मतलब अनसेचुरेटेड ये आपके फैटी एसिड्स हैं और वहीं पर आपका क्या है, ये है सैचुरेटेड फैटी एसिड।
हम्म, ठीक है, तो पहला ऑप्शन क्या है, ratio of unsaturated fatty acid, मतलब अनसेचुरेटेड फैटी एसिड, और ये जो है that is saturated fatty acid. ठीक, दूसरा क्या है, इसी के कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है कि यहाँ पर unsaturated to fatty, unsaturated, ratio of unsaturated to saturated fatty acid decrease होगा, फिर वहीं पर क्या है, ये इंक्रीज होगा। फिर इसके बाद क्या है, absolute amount of both fatty acids जो है वो इंक्रीज, ठीक है, और सेम रेशियो में रहेंगे। वहीं पर फोर्थ ऑप्शन कह रहा है कि absolute amount of the both fatty acid remain रहेंगे, अनचेंज्ड रहेंगे। तो आपको देखना है। तो जब हम मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी की बात कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर अनसेचुरेशन, जब भी कोल्ड क्लाइमेट की आप बात करेंगे और वहाँ पर आपको मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी बढ़ानी है, क्योंकि अगर कोल्ड टेम्परेचर है तो जो आपकी फैटी एसिड्स रहेंगे वो फ्रीज्ड फॉर्म में रहेंगे, एक दूसरे के साथ हाईली अटैच्ड रहेंगे। तो कोल्ड टेम्परेचर की जब भी बात होती है तो मेम्ब्रेन की फ्लूइडिटी को बढ़ाने के लिए जो आपका रेशियो होना चाहिए अनसेचुरेटेड फैटी एसिड का वो ज़्यादा होना चाहिए, वहीं पर सैचुरेटेड फैटी एसिड का कम होना चाहिए। शॉर्ट चेन जो है वो होनी चाहिए, लॉन्ग चेन नहीं होनी चाहिए कोल्ड क्लाइमेट्स की मैं बात करें। और कोलेस्ट्रॉल जो है वो इंसुलेटर होता है, हमने पहले ही बताया था, एज अ बफर काम करता है। तो अगर वो कोल्ड टेम्परेचर में रहेगा और कोलेस्ट्रॉल इंसर्ट होगा तो फ्लूइडिटी को बढ़ाएगा। एट द सेम टाइम अगर आप हायर टेम्परेचर की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर कोलेस्ट्रॉल मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी को कम करता है। तो इस तरीके से आपका जो ऑप्शन वन है, मतलब अनसेचुरेशन ज़्यादा होना चाहिए और सैचुरेटेड फैटी एसिड जो है वो कम होने चाहिए। तो अगर आप रेशियो देखेंगे तो unsaturated to saturated fatty acid would be increased. तो पहला जो ऑप्शन है वो एकदम सही है। ये उसके लिए एक्सप्लेनेशन है, आप इसे भी देख सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी बहुत बेसिक क्वेश्चन है जिसमें आपसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया है। और ये जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो कुछ इस तरीके से है कि फॉस्फोइनोसिटाइल सेरीन जो है present on the outer leaflet, मतलब एक कोई सेल है, एपोप्टोटिक सेल है, बेसिकली ये प्रॉपर्टीज दी हुई हैं एपोप्टोटिक सेल्स की और उसमें हमें इनकरेक्ट बताना है। तो जब मैं आपको डिफरेंट टाइप के फॉस्फोलिपिड बता रही थी तब हमने phosphatidyl choline, serine, ethanol amine का डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा था। तो तब मैंने आपको बताया था कि अगर कोई प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जहाँ पर जो आपका एथेनॉल एमीन है और ये सेरीन है, ये आपका ethanol amine and phosphatidyl serine, ये दोनों आपकी इनर लीफलेट में प्रेजेंट होते हैं। लेकिन जब आप एपोप्टोटिक सेल्स की बात करते हैं, अगर कोई सेल है वो श्रिंकेज है, उसे एपोप्टोसिस में जाना है, तो आपकी सेरीन की फ्लिपिंग हो जाती है और ये आ जाता है आउटर सेल सरफेस पे। तो बिल्कुल एपोप्टोटिक सेल के कॉन्टेक्स्ट में जो पहला ऑप्शन है वो एकदम सही है कि यहाँ पर क्या है कि फॉस्फेटिडाइल सेरीन जो है वो आउटर सेल सरफेस रिसेप्टर पे प्रेजेंट होता है। फिर सेकंड है आपका जो साइटोक्रोम सी है ये रिलीज होता है फ्रॉम माइटोकॉन्ड्रिया। बिल्कुल जब हम इंट्रिंसिक पाथवे पढ़ रहे थे एपोप्टोसिस का तब ये बात हमने पढ़ी थी। फिर थर्ड जो है वो है mitochondria membrane potential does not change. तो ये जो ऑप्शन है ये इनकरेक्ट है, क्योंकि जब ये ऑप्शन कह रहा है कि माइटोकॉन्ड्रिया में पोर क्रिएट हुआ जिस वजह से साइटोक्रोम सी का जो है वो सिक्रेशन हुआ, साइटोक्रोम सी रिलीज हुए, तो मतलब साइटोक्रोम सी रिलीज हुआ है, मेम्ब्रेन में पोर हुआ है, तो जो वो मेम्ब्रेन का पोटेंशियल है वो ऑब्वियस सी बात है डिस्टर्ब होगा ही। और एनेक्सिन फिफ्थ जो है वो बाइंड करता है सेल सरफेस पर, तो ये भी ऑप्शन एकदम सही है। तो इस तरीके से आपका जो करेक्ट आंसर है, क्योंकि हमें इनकरेक्ट वन आइडेंटिफाई करना है, तो ऑप्शन जो थर्ड है वो एकदम सही है।
नॉलेज का दामन छूना हुआ आसान, फिर चाहे हो लेक्चरशिप या पीएचडी का अरमान।
हमारे पास है आपके हर एक मुश्किल का समाधान, हम पूरा करवाएंगे आपका हर वो अरमान।
Vedemy लेकर आया है detail course for CSIR 2024 examination। मिलेगा यहां आपको सब कुछ।
न्यू पैटर्न के lectures, one to one doubt clearing session, PDF notes और भी बहुत कुछ।
Vedemy, क्योंकि हर सपना हमारा है अपना। Enroll now and visit Vedemy website and download the app from Play Store.
Use करिए code VED20 for getting the 20% discount. Vedemy, educating India.
Vedemy, educating India.